दोस्तों, अगर आप भी 100% नेचुरल तरीके से यानी प्राकृतिक तरीके से बेबी कंसीव करना चाहते हैं यानी बच्चा करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए पूरी तरीके से काम आने वाली है। अगर आप पुरुष हैं या महिला हैं, ये दोनों के लिए ही बराबर काम करेगी। महिलाओं में अगर उनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स यानी जननांग और साथ में यूटरस संबंधी यानी बच्चादानी से रिलेटेड अगर आपको पीसीओडी की समस्या है या बच्चादानी में सूजन है या फिर आपकी फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक हो गई है, तो ये इन सभी में बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। और साथ ही में अगर आप पुरुष हैं और आपके स्पर्म काउंट में कुछ गड़बड़ी हो रखी है तो ये उसको मेंटेन करेगा और स्पर्म काउंट को बढ़ाने में बहुत मदद करेगा, तो जिसकी सहायता से आप ईजिली बेबी को 100% नेचुरल तरीके से कंसीव कर पाएंगे। और इसके अलावा सबसे अच्छी बात क्या होती है, अगर आप as a partner husband wife साथ में मिलके इनकी प्रैक्टिस करेंगे, जो मैं आज के वीडियो में योगासन बताऊंगी, तो इससे आपका स्ट्रेस भी बहुत हद तक दूर होगा, आपके पर्सनल रिलेशंस बहुत अच्छे बने रहेंगे, हेल्दी बने रहेंगे। और साथ में अगर आपके माइंड में स्ट्रेस नहीं है तो ये कहीं ना कहीं आपको बेबी कंसीव होने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। क्योंकि अगर हम मेंटली रूप से बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं, परेशानी में रहते हैं, तो कहीं ना कहीं ये हमें हर तरफ से यानी फिजिकली रूप से बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, यानी आपको कोई ना कोई ऐसी परेशानी हो जाती है जिससे आप बेबी कंसीव नहीं कर पाते हैं। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं मोनिका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल yogawale पर। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप ये 100% नेचुरल तरीके से बेबी कंसीव करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए किसी मेडिसिन की जरूरत भी नहीं पड़ेगी या फिर कोई सप्लीमेंट लेना या किसी भी तरीके का कोई मेडिकेशन प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। लेकिन आपको कम से कम तीन महीने तक इसका अभ्यास अच्छे से फॉलो करना है तो आपको इसके अच्छे 100% रिजल्ट्स जरूर मिलेंगे। तो आइए फिर योगासन की तरफ चलते हैं। तो पहला अभ्यास रहेगा हमारा मलासन का। तो हम करेंगे मलासन का एक वेरिएशन। इसके लिए सिंपली हमें अपने पैरों को खोल लेना है, आगे से अपने लेग्स को ओपन करते हुए आएंगे। अब यहीं से अपने राइट नी को बैंड करते हुए फ्लोर पे टच करना है इस तरीके से। आप साइड बाय साइड इसे चेंज करते हुए जाएंगे। इससे बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है, हमारे जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं उनको एक्टिव करने में बहुत हेल्प करता है और साथ में बेबी कंसीव करने के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा रामबाण इलाज बन जाता है। तो इसी तरीके से आपको 20 काउंट करते हुए आना है और इससे आप तीन बार रिपीट करते हुए आएंगे, यानी आपने 20 काउंट अपने आप से काउंट करना है और इसी तरीके से तीन बार आप इसे रिपीट कर लेंगे। चलिए अब आ जाते हैं हम यहाँ से दूसरे योगासन की तरफ, जिसे हम बोलते हैं अर्ध राजकपोतासन। इसमें हम राजकपोतासन हाफ वे में लगाएंगे, जो कि बहुत इजी रहेगा और हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पे बहुत ही अच्छा इफेक्ट डालेगा। तो इसके लिए पहले मैट में सामने की तरफ आपको आ जाना है। अब यहीं से अपना राइट लेग लेके आएंगे फ्रंट। देखिए आगे की तरफ आपको इस तरीके से लेग को लेके आना है, ठीक है। अब यहीं से थोड़ा सा आगे की तरफ अपने लेग को बढ़ा लेंगे हाथ का सपोर्ट रखते हुए, और यहीं पर आपको होल्ड करके रखना है। कुछ नहीं करना है, सिर्फ अपने लेग को बैंड कर लेंगे, सामने की तरफ देखेंगे, पीछे से अपने पैर को सीधा रखेंगे, घुटना ना मुड़ा रहा है इसका आपको ध्यान रखना है। अब यहीं से सामने की तरफ देखते हुए यहीं पर आपको 20 काउंट अपने आप से गिनते हुए होल्ड करके रखना है। अब यहीं से वापस जाएंगे और दूसरा लेग लेके आएंगे फ्रंट में, दूसरा लेग सामने आ जाएगा, सामने की ओर देखेंगे और यहीं पर बने रहेंगे 20 काउंट तक। इसी तरीके से आप इसे 3 बार रिपीट करते हुए आएंगे, फिर धीरे से रिलैक्स कर लेंगे। अब आते हैं हम यहाँ से तीसरे योगासन की तरफ, जिसमें हमें अपने लेग्स को वॉल पर लेके जाना है। इससे हमारा जो भी प्राइवेट पार्ट्स पे बहुत, मतलब जितना भी आपका ब्लड का सर्कुलेशन है वो लेग्स से होते हुए आपके प्राइवेट पार्ट्स तक जाएगा और आपको एक अच्छा बैलेंस क्रिएट कराने में हेल्प करेगा और इससे बहुत आपको बेबी कंसीव करने में हेल्प मिलेगी। तो इसके लिए फटाफट से लेट जाना है अपने मैट पर। इसे आप बेड पर भी कर सकते हैं इजीली, लेग्स ओपन करते हुए ऊपर की तरफ ले जाते हुए। तो अब यहीं से अपने दोनों पैरों को पहले आपको एकदम आगे चले जाना है अच्छे से, अपने बट को यानी जो आपका बटेक्स पोर्शन है इसको अच्छे से वॉल पे टच करवा देना है, तो इसी से इसका सही रिजल्ट आपको मिलेगा। अब यहीं से दोनों पैरों को बैंड कर लेंगे इस तरीके से। यहीं पर आपको बने रहना है 20 सेकेंड तक। इसका अभ्यास भी आपको 3 बार रिपीट करते हुए आना है। अब इसी में हम सेकंड वेरिएशन के लिए आएंगे। उसके लिए हमें अपने दोनों पैरों को इस तरीके से ऊपर की दिशा में लेके जाना है और यहीं पर आपको कम से कम 3 मिनट तक बने रहना है, यानी 3 मिनट तक बने रहेंगे और इसी तरीके से आप इसे 3 बार रिपीट करते हुए आएंगे। चलिए अब आते हैं हम यहीं से अंतिम योगासन की तरफ, जिसमें हमें बोर्ड पोज का एक वेरिएशन करना है। इसके लिए अपने पैरों को इस तरीके से बैंड करते हुए अपने हाथों से पैरों के अंगूठे को पकड़ लेंगे और धीरे से लेग्स को सामने की ओर लाते हुए ओपन कर लेना है। इस तरीके से ओपन करते हुए आएंगे और यहीं पर आपको 20 सेकंड तक बने रहना है और इसका अभ्यास भी आप 3 बार रिपीट करते हुए आएंगे। फिर धीरे से रिलैक्स पोजीशन में चले जाएंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ ऐसे योगासन जो कि हमें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं अगर नेचुरल यानी प्राकृतिक तरीके से आप बेबी कंसीव करना चाहते हैं और इसी के साथ आपको पॉजिटिव रहना है। अगर आप किसी भी चीज़ में पॉजिटिव रहते हैं तो इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। और साथ में आप अपनी डाइट का ध्यान रखेंगे कि जब भी आप बेबी प्लान कर रहे हैं तो बाहर का खाना अवॉइड करें, सिर्फ और सिर्फ हेल्दी खाना खाएं और exercise करें, तो इससे बहुत ही ज़्यादा आपको फायदा मिलेगा। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताना और साथ साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देंगे ताकि इसी तरीके के हेल्दी अपडेट्स हमारी वीडियोस के थ्रू आप तक इजीली पहुंचते रहे। तो अभी के लिए नमस्कार, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में।